हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, इन्टीग्रेटेड फिजिक स्टडीज आई-पी-एस एथरे मूँ अल्ड़ेडी प्लस टू सेकेंडर सिलाबस कम्प्लीट करी सारची एवे मूँ प्लस ट्री सीवी सीएस ऑनलाइन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा अप्लोड करी वी जोदी भल लेगला है ताहले लाइक कर दबो एवां सब्सक्राइब कर दबो जो वीडियोज गुड़ा मूँ अप्लोड करी वी तारा नोटिफिकेशन पाई एठी बेल क्लिक करी डाउनलोड मुझे और करी परीवा पीडियोज कू लास्ट रे एठी जो मुरो चैनल नेम मची याको क्लिक करी तमे एठी प्ले लिस्ट को जाई मुड़ती वीडियोज को यूनिट वाइज एच पर सिलाबस हो जाई की रोके ती भी तमें सब्सक्राइब करी पर इस गीविंग लार्ज डिफ्लेक्शन इवन होने स्मॉल करेंट इज पास्ट रूएट और अस्मॉल चार्ज इज बिंग सेंट रूएट तो गोटे छोट्टों वेलु अब करेंट किमबा चार्ज जोदी भी आमें दोचू से गाल्बनोमेटर है तेवे ता द्वारा Q equal to K alpha or K equal to Q by alpha so this ratio Q by alpha is actually known as the charge sensitivity of the ballistic galvanometer it is also the ballistic constant so charge sensitivity from a defined query pariva as the charge required to produce a unit deflection in the galvanometer okay now when you are passing a charge Q through the ballistic galvanometer it is giving an angular momentum to the coil okay ताहा द्वारा एबे oscillation हो जी सपोज alpha हेगला deflection of the coil then this charge Q can be given by this relation Q equal to TK divided by 2 pi NbA into alpha एटा में previous class रे देखी थिला ताहले सपोज lamp and scale arrangement आमें नी चू आव स्केल को आमें प्लेस करीके रोखी चू at a distance small d from the mirror which is attached to the phosphor bronze suspension fiber ताहले when the coil is deflected through an angle alpha मैंने alpha र एंगेल रोजदी twist हेला ताहले the reflected ray now turns through double this angle मैंने 2 alpha हिसाब रे ये reflect हेवो रेटा ताहले ताहले आमें आमें जानी चू जे theta equal to arc by radius ताहले ये हिसाब रे 2 alpha equal to x by d हेगला okay so a relation रू alpha रो भेलू आमें पाइला x by 2d now let us substitute this value of alpha in the expression for the charge okay so after putting this value of alpha ये बे charge q रो भेलू ये बढ़े आसी गला येठी x by 2d replace कर दीचू आमें okay so by the definition of charge sensitivity it is given by q by alpha ताहले यारो भेलू टाके त्यासिला tk by 2 pi nba this is the value of charge sensitivity आमें si unit रे देखिबा ये charge sensitivity रो यूनिट ताहला कूलोंब पार रेडियान गोटे जिन सो एठी कोही रोखुची बही रे एई जागारे एटा ओल्टा लखाई तेला alpha by q लखाई तेला एटा प्रिंटिंग मिश्टिक थिला मुँँ एठी सोजाडी ची एई जिन सोटे भी ओल्टा लखाई तेला ओके सो जेती की प्रिंटिंग मिश्टिक मुँ नोजर को आउश्ची मुँ एठी edit करी की सोजाडी दूची फिर भी जोदी मुँ किछी skip करी जाई थिभी तामें comment section रे मतें कोही पारिवा नव लट अस गो तो दे सेकेंड पार्ट दे करेंट सेंसेटिविटी अब दिस ब्लिस्टिक गल्वा नोमिटर सोजाडी ठीक चार सेंसेटिविटी वढ़िया current sensitivity को मद्या आमें define करी परिवा as the current required to produce a unit deflection in the galvanometer यही definition बीट इके भूल थेला मुँ edit करीची ताले current sensitivity रो भेलो हेगला IE by alpha so जदी steady current IE flow करुची through the ballistic galvanometer and it is producing a steady deflection alpha ताले आमें deflecting torque को equate करी परिवा restoring torque सहीत deflecting torque रो भेलू आमें जानीचू NBIA similarly restoring torque रो भेलू जानीचू K alpha ताले एबे IE को आमें गोटे साइड रो खिदला IE रो भेलू केते आसीला K alpha divided by NBA so current sensitivity IE by alpha रो भेलू आसीला K by NBA हैला एटा कुब भूई मुँ edit करीची बही रेटीके printing mistake थिला ताले एबे दखो आमें जोदी expression जो पाइला एटा current sensitivity रो तको आमें जोदी compare करीवा charge sensitivity रो expression सोहीत ताले आमें एठी जानी परिवा जी charge sensitivity is equal to T by 2 pi into current sensitivity ओके मनें पकाओ जो आमें या पूर्वो जो charge sensitivity कोरू थे ला सिथी रे charge sensitivity रो भेलू आस्ति ला T by 2 pi into this much ओके T k divided by 2 pi NBA ही बड़े आस्ति ला तो यह रिलेशन आमें पाइला अच्छा SI unit रहे है आमें current sensitivity हेगला यारो SI unit ampere per radian दोस दो चार्ट sensitivity अपे moving coil galvanometer can be increased by applying the following conditions दखो फास्ट कॉंडिशन रहा सिला by increasing the magnetic field B so as to make the magnet strong आच्छा एठी आमें दखो relation जो पाई चू एक्चूली current sensitivity रो एठी magnetic field जो B अची एठा तमरो denominator रो अची सो B रो भेलू जोदी increase करू चू आमें ताले LHS side जो current sensitivity रो भेलू टा कॉम ही जिब से याही दरकार ओके current sensitivity माने तारो भेलू जेत्ते कॉम आशिबो सेत्ते ही से इंस्ट्रूमेंटा sensitive बोली आमें कोहिबा ओके तेनु करी आमको LHS को कॉम करी बार आची बेसी आशिले sensitivity माने सेत्य हिसाब रे कॉमी कॉमी जिबो बुचला सो second point रे ये कोह ची by increasing the number of turns small n of the coil this may increase the resistance of the coil also and hence the current sensitivity may decrease किन नमबर पॉइंट रे by increasing the area A of the coil so as to make the galvanometer bulky and hence we cannot increase the area beyond a certain limit कुट ए पार्टिकुलर लिमिट पर जान तो ही आमें area टको बढ़े ही परिवा आशेसा point रहे ये कोह ची by decreasing the value of constant k by using a fine fiber of phosphor bronze or quartz instead of a circular wear okay so the value of the coefficient of restoring torque जोटा k it is least for the substances like quartz and phosphor bronze तो यही material या यूज हुए as the fiber okay अच्छा गोटे जिनसर येटी मार करो जोदि आमें charge sensitivity कुँ देखीवा it becomes equal to the current sensitivity for the condition when t by 2pi becomes equal to 1 that means जित्य बढ़े गोटे टाइम पिरियोड आसी जाओची गोटे टाइम पिरियोड मने कौन it becomes equal to 2pi seconds ताले एई टाइम पिरियोड रे charge sensitivity तमरो current sensitivity सोईतो समान ही जाओची okay so सेसरे गोटे जिनसर नोट करो a dead bead galvanometer कोहिले आमें कौन भूजिवा देखा इन्ने moving coil dead bead galvanometer the current carrying coil moves around a soft iron core and thereby inducing eddy current okay say eddy current कु ये थिरे induce करीवा so this induced current oppose the motion of the coil in a coil motion को ये अपोज करीवा ताहले opposition द्वारा एबे damping हब आम आकको पड़िवा okay and damping हबा द्वारा it makes the galvanometer dead beat so no such iron core is used in a ballistic galvanometer okay thank you